आपने एक कहावत तो सुनी होगी कि अधूरा ज्ञान जो है बहुत खतरनाक होता है। तो यदि आपको कुछ चीज समझ में नहीं आती है मेरी वीडियो देखने के बाद या किसी और भी कोई और भी कंफ्यूजन है तो कमेंट कीजिए। कई लोग तो ऐसा कमेंट करते हैं कि आप कमेंट के नीचे रिप्लाई नहीं करते हो। कुछ जो प्रायोरिटी कमेंट लगते हैं रिप्लाई भी करता हूं, लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन जो ऐसे होते हैं उन सवालों के जवाब मैं अपनी वीडियो के अंदर जरूर देता हूं। आप हर वीडियो में, जैसे कि आज लेकर आया हूं, एक दर्शक ने किसी ने कमेंट किया था, मैंने इन्फ्लेशन एडजस्टेड रिटर्न दिखाए थे एक Portfolio के नीचे, कई सारी स्कीम के दिखाता हूं, आज के भी दिखाऊंगा। जैसे कि लगभग 10 करोड़ बनेंगे तो उसकी वैल्यू 20-25 साल बाद कितनी रह जाएगी, वो बहुत कम हो जाती है। तो उन्होंने बोला था कि हर 10 साल में आपका पैसा जो आधा रह जाता है। तो वहां पर इन्फ्लेशन जो एडजस्टमेंट मैंने किया था वो 6% से किया था। इसी कारण से जो वो कैलकुलेशन थी एग्जिट कैलकुलेशन थी। आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, यदि वो दर्शक देख रहे हैं तो प्लीज जाकर ऑनलाइन चेक कीजिए कि 6% का यदि इन्फ्लेशन हम लगाते हैं तो इतने उसी वीडियो के नीचे उतने फंड की वैल्यू कितनी रह जाती है, क्या 10 साल में आधी हो जाती है या आधी नहीं होती है। और यदि आपको उचित लगे तो कमेंट करके बताइएगा जरूर, ठीक है। अब देख लेते हैं आज का Portfolio भेजा है, ये है सांतना साहू जी। तो साहू जी इनका सरनेम समझ में आ रहा है, उसी से इनको जो बोलेंगे हम, ठीक है। ये बोल रहे हैं सर नमस्कार, सर मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ, एज है इनकी 23 साल। तो बहुत सही समय पर आपने Investment का डिसीजन ले लिया, मात्र 23 साल, देखिए कितना अच्छा इन्होंने डिसीजन लिया है। 2 साल से Investment भी कर रहे हैं, यानी कि 21 साल में निवेश इन्होंने स्टार्ट कर दिया था। प्लीज मेरा Portfolio रिव्यू कीजिए। Very risk investor and aim to 10 crore in 25 years, 25 साल में 10 करोड़ इनको बनाने हैं। तो देख लेते हैं बनेंगे नहीं बनेंगे। PPF SBI बारह हजार पांच सौ रुपए महीने की जा रही है, इनकी जो किस्त जा रही है, यानी कि PPF Investment ये कर रहे हैं, जो कि बहुत अच्छा Investment है। PPF पर अभी इस समय 7.1% का इंटरेस्ट आपको मिल रहा है। और सबसे अच्छी बात होती है PPF की कि यहां पर आपको टैक्स एग्जेम्प्टेड होता है, यानी कि किसी भी प्रकार का आपको प्रिंसिपल पर, रिटर्न पर, कॉर्पस पर कोई भी टैक्स आपको नहीं देना पड़ता मैच्योरिटी पर। और 15 साल का जो लॉक इन होता है उसके बाद आप 5 साल कर करके इसको आगे बढ़ा सकते हो, ठीक है। तो आपने ये नहीं बताया कि PPF का जो Investment है उसको आप कितने समय तक कंटिन्यू करोगे। मैं आपके PPF का भी जो टाइम पीरियड है वो 25 साल का ही कंसिडर करके आपको कैलकुलेशन दिखाऊंगा, ठीक है। इसके बाद SBI small cap direct fund पच्चीस सौ रुपए के SIP, SBI tech fund पच्चीस सौ रुपए के SIP, SBI small cap अच्छा फंड है, टेक फंड सेक्टोरल हो गया, तो सेक्टर का आपको पता है कि यदि IT company चलेंगी, IT sector चलेगा तो आपको अच्छी परफॉर्मेंस निकाल कर दे सकता है आराम से। कंटिन्यू कीजिए। SBI multi cap direct fund पांच हजार रुपए के एसआईपी, ये फंड एनएफओ में आपने Investment किया, नई स्कीम है, मुझे अभी तक इसके रिटर्न वैसे ट्रैक रिकॉर्ड देख नहीं सकते, लेकिन मल्टी कैप फंड उनके लिए होता है जिनको मार्केट का पता ही नहीं है, जो कि केवल एक ही फंड में निवेश करना चाहते हैं मल्टी कैप में, यानी कि उनको एक ही में खिचड़ी मिल जाए पूरी। हमें अलग अलग सब्जी नहीं बनानी है, खिचड़ी बना लो, सबका मजा उसी में ले लेंगे, सबका आनंद आ जाएगा, ठीक है। तो यदि आपकी अंडरस्टैंडिंग इतनी ज्यादा नहीं है कि आप स्मॉल कैप को नहीं जानते हो, मिड कैप को नहीं जानते हो, आप PPF को नहीं जानते हो, तब तो मल्टी कैप सेलेक्ट करो, नहीं तो मल्टी कैप का क्या फायदा है, इसको बिल्कुल भी रखने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। इसके बाद आपका है टाटा स्मॉल कैप पांच हजार रुपए के एसआईपी, ये भी अच्छी स्कीम है। इसके बाद एचडीएफसी डिफेंस सेक्टोरल हो गया, डिफेंस में गवर्नमेंट का बहुत ज्यादा भी जो है ध्यान है, गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी दे रही है डिफेंस सेक्टर को, पैसा भी जा रहा है, कंपनीज के स्टॉक्स ने बहुत ज़्यादा रिटर्न भी बनाकर दिए हैं, तो सेक्टर चलेगा ऐसी उम्मीद है, तो आपको रिटर्न भी अच्छे बनाकर दे देगा। H D F C small cap, again small cap ठीक स्कीम है, पच्चीस सौ रुपये के S I P. S B I contra fund पच्चीस सौ रुपये के एस I P. Contra यानी कि हिडन स्टॉक्स को जैसे जिनमें कि अन मतलब पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है, लेकिन करंट मार्केट में उनके जो है रिटर्न अच्छे नहीं है, तो ये आपको टाइम पीरियड में अच्छे रिटर्न बनाकर दे सकते हैं। केवल एक स्कीम SBI multi cap की मुझे पसंद नहीं आई, बाकी तो आपका Portfolio ठीक है। अब देख लेते हैं कि आपके Portfolio के एवरेज रिटर्न कितने रहेंगे और कितना कॉर्पस बनेगा और आफ्टर इन्फ्लेशन के एडजस्टमेंट के बाद कितना आपका उस समय जो पैसे की वैल्यू रहेगी। तो मंथली एसआईपी आपकी जा रही है पच्चीस हजार रुपए की, जो कि अच्छा खासा अमाउंट है, और सोलह परसेंट के इस Portfolio से रिटर्न मिलने की पूरी पूरी उम्मीद है। अगले पच्चीस साल में आपकी जेब से पच्चीस हजार रुपए के एसआईपी के हिसाब से पिछहत्तर लाख रुपए जाएंगे Investment मनी, जो आपकी जेब से पैसा जाएंगे आप जमा कर चुके होंगे। इस पर आपको रिटर्न मिलेगा केवल सोलह परसेंट के हिसाब से लगभग नौ करोड़ बीस लाख रुपए का। फाइनल कॉर्पस आपका एसआईपी से बनते हुए दिखाई दे रहा है यहाँ पर नौ करोड़ नब्बे लाख रुपया, लगभग दस करोड़ का आपका ऑब्जेक्टिव है, तो दस करोड़ तो आपको एसआईपी से पहुंच गए, आपका PPF का भी साइड में बचा हुआ है। तो छह परसेंट का इन्फ्लेशन यदि हम लगाते हैं, कंसीडर करते हैं, तो इस नौ करोड़ नब्बे लाख रुपए की वैल्यू अगले पच्चीस साल बाद तीन करोड़ तीस लाख रुपए के बराबर रह जाएगी। उस समय नौ करोड़ नब्बे लाख रुपए में उतना ही सामान खरीद पाओगे जितना कि आज तीन करोड़ तीस लाख रुपए में आप खरीद सकते हो। ठीक है, अब आपका इसमें PPF का Investment भी ऐड कर देते हैं, तो साढ़े बारह हजार रुपए आप मंथली Investment कर रहे हो, यानी कि डेढ़ लाख रुपए जो लिमिट होती है मैक्सिमम जिस पर इंटरेस्ट आपको मिल जाएगा, प्रत्येक इंडिविजुअल कर सकता है मैक्सिमम। तो अगले पच्चीस साल में सैंतीस लाख पचास हजार रुपए आपकी जेब से जाएंगे और इस पर आपको जो कॉर्पस बन जाएगा लगभग एक करोड़ रुपए बन जाएगा। इंटरेस्ट ऊपर नीचे भी हो सकता है, लेकिन मैंने सेवन पॉइंट वन का ही यहाँ पर कंसिडर किया है, तो एक करोड़ रुपए आपको यहाँ से मिल जाएगा। तो नाइन पॉइंट नाइन प्लस वन, तो यहाँ पर दस करोड़ नब्बे लाख रुपए, मोटा मोटा ग्यारह करोड़ भी मान लो, और ऊपर के नब्बे लाख हटा भी तो दस करोड़ तो हर हाल में आपका जो है बन रहा है। लेकिन वही वाली बात है कि इन्फ्लेशन के बाद तीन करोड़ तीस लाख रुपए या साढ़े तीन करोड़ मान लो, तो इतना भी रहता है। तो लेकिन सोच कर देखिए, जिसने कराई नहीं होगा तो क्या होगा। अभी इन्फ्लेशन को बहुत लोग गाना गाते हैं, अरे भाई उनकी सोचो जो पचानवे परसेंट लोग Investment कर ही नहीं रहे हैं, उनके खर्चे कहां से चलेंगे। आप इन्फ्लेशन का गाना लेकर चल रहे हो। हाँ जरूरी है इन्फ्लेशन तो हम कंसिडर करते ही हैं हमेशा, यदि इन्फ्लेशन को नहीं देखते हम तो Investment करने की जरूरत ही क्या थी, हम तो एफडी में डाल देते या किसी और इंस्ट्रूमेंट में, केवल PPF में निवेश करते, Mutual fund में रिस्क लेकर हम Investment करते ही क्यों। तो ये सारी चीजें तो जब मैं आपके साथ Portfolio का डिस्कशन कर रहा हूँ या फिर आप भी Investment कर रहे हो तो इन्फ्लेशन को ध्यान में रखकर ही तो कर रहे हो। उसकी वैल्यू यदि दस करोड़ मिलेगा तभी तो रहेगी इतनी तीन करोड़ साढ़े तीन करोड़। यदि आपको Investment नहीं करोगे तो दस करोड़ बनेगा नहीं, तीन करोड़ की वैल्यू कहाँ पहुंचेगी उसकी, फिर फिर तो वो खत्म ही है कहानी। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि आपके सारे सवालों के जवाब शायद मिल गए होंगे। यदि कोई और सवाल आपका है तो कमेंट कीजिए। फिर मिलते हैं कल एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।